कजान में हुए सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हिस्सा लेकर वापस लौट चुके हैं। लेकिन प्रधानमंत्री के इस ब्रिक्स समिट के दौरान जिस तरीके से तस्वीरें सामने आई, उसने पूरे विश्व में भारत के विदेश नीति का डंका बजा दिया है। दरअसल एक तरफ जहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के बीच बहुत ही शानदार गजब दोस्ती वाली केमिस्ट्री नजर आई। द्विपक्षीय बातचीत के दौरान पुतिन ने यहां तक कह दिया कि मुझे लगा कि आपको ट्रांसलेटर की जरूरत नहीं है, हमारे बीच की दोस्ती और हमारे संबंध इतने मजबूत हैं। रूस के राष्ट्रपति पुतिन का यह बयान है, सोचिए, वो भी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगे। और ये बयान अपने आप में इस बात को दर्शाता है कि आखिर दोनों ही देशों के प्रमुखों के बीच दोस्ती कितनी मजबूत है और दोनों देशों के बीच संबंध कितने मजबूत हैं। दूसरी तस्वीर जो इसी कजान समिट के दौरान नजर आई वो थी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग के बीच द्विपक्षीय बातचीत की, उस हैंडशेक की जिस पर पूरी दुनिया की निगाहें थी। पांच साल बाद दोनों राष्ट्राध्यक्षों के बीच ये बैठक हुई और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो टूक चीन के राष्ट्रपति के सामने ही कहा कि दोनों देशों के बीच शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए सीमा पर स्थिति जो है वो नियंत्रण में रहे, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। तो वहीं सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री के कजान में ब्रिक्स सम्मेलन में शामिल होने के बाद से जो चर्चाओं का बाजार है वो इस बात को लेकर गर्म है कि आखिर ये भारत की क्या गजब विदेश नीति है जिसमें वो एक तरफ तो क्वाड समूह का हिस्सा है, वो क्वाड समूह जिसमें अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत हैं। एक तरफ भारत ब्रिक्स का हिस्सा है जिसमें रूस, चीन, ब्राजील, इसके साथ ही साथ दक्षिण अफ्रीका है। इसमें ईरान भी एक नए सदस्य देश के तौर पर जुड़ चुका है और भी कई सारे देश जो हैं वो अब ब्रिक्स का हिस्सा हो चुके हैं। मैंने जो पांच देशों के नाम लिए ये संस्थापक सदस्यों में से हैं। वहीं भारत की ये विदेश नीति है जहां एक तरफ वो ईरान के राष्ट्रपति से भी मुलाकात करता है और दूसरी तरफ इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गजब की दोस्ती है, गजब की केमिस्ट्री है। वहीं एक तरफ भारत यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की के साथ भी संबंध मजबूत रखता है। प्रधानमंत्री जब उनसे मुलाकात करते हैं तो यूक्रेन में युद्ध के दौरान हुए नुकसान को लेकर उनके कंधे पर थपथपाते हुए उन्हें सांत्वना देते हैं, तो दूसरी तरफ वो रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के सामने बैठकर दो टूक उनसे ये कहते हैं कि वर्तमान समय में युद्ध किसी समस्या का समाधान नहीं है। दरअसल ये भारत की विदेश नीति है जो पूरे दुनिया को इस बात में आश्चर्य में डाले हुई है कि आखिर किस तरीके से भारत, जो दो ध्रुव हैं विदेश नीतियों की, जिसमें पश्चिम देशों का एक अलग धड़ा है जिसका नेतृत्व अमेरिका करता है, तो वहीं दूसरी तरफ एक धड़ा है जिसमें रूस, चीन नजर आते हैं और भारत इन दोनों धड़ों में बेहद ही मजबूती के साथ खड़ा नजर आता है और इन दोनों धड़ों को भारत की जरूरत है, ये साफ तौर पर नजर आती है। हाल ही में कनाडा के साथ जिस तरीके से हमारे संबंध तनावपूर्ण चल रहे हैं और इसमें जब अमेरिका कनाडा का साथ देता हुआ नजर आता है तो उस दौरान रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग की साझा तस्वीरों ने पूरी दुनिया में खलबली मचा दी और इसने अमेरिका को भी ये दर्शा दिया कि अमेरिका जो कि अपने व्यक्तिगत हितों को किसी भी देश के साथ संबंधों में सबसे ऊपर रखता है, वो ये जान ले कि भारत केवल अमेरिका पर ही निर्भर नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ यूक्रेन और रूस के बीच युद्ध जहां लगातार चल रहा है, अमेरिका की तरफ से और यूरोप के कई देशों की तरफ से दबाव बनाया गया कि रूस के साथ हम जो व्यापार है उसको रोके, लेकिन इसके बावजूद भारत ने रूस के साथ व्यापार को मजबूती से कायम रखा और यही भारत की उस विदेश नीति को दर्शाता है जो अपने आप में दिखाता है कि भारत अपने आप में एक ऐसा देश अब बन चुका है। भारत विश्व की वो सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था बन चुकी है जिसे दुनिया के तमाम मुल्कों की जरूरत है। भारत एक तरफ जहां लेबनान को राहत सामग्री भी भेजता है तो दूसरी तरफ वो इजराइल से लगातार अच्छे संबंध भी बनाते हुए उनके साथ कई अहम समझौते भी करता है। कुल मिलाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कजान समिट ने भारत के वैश्विक ताकत को एक बार फिर पूरी दुनिया के सामने दर्शा दिया है और दिखा दिया है कि क्यों भारत विश्व का नेतृत्व करने की क्षमता रखता है और संयुक्त राष्ट्र जैसे संस्थानों को भी दिखा दिया है कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता न देकर वो कितने बड़े नुकसान का सामना खुद के लिए कर रहे हैं।